2.3.5 क्या अमल और शार विद्दुत का चालन करते हैं? आईए इसे समझने के लिए एक क्रिया कलाप करें क्रिया कलाप 6 100 ml का एक बीकर लेकर उसमें 50 ml तनू हाइड्रोक्लोरी कम लें दिये गए चित्र के अनुसार एक रबर कॉर्क पर दो आलपिन लगाकर पीकर में रख दीजिए चित्र अनुसार आलपिनों को 9 वोल्ट की एक बैटरी टॉर्च के एक बल्ब तथा स्विच को तामबे के तार के माध्यम से जोड़ दीजिए क्या बल्ब जला? इसी प्रक्रिया को तनुसोडियम हाइड्रोकसाइड विलियन के साथ दोहराईए क्या बल्ब अब भी जला? बच्चों हमने कक्षा नव्मी में आयनीक योगिकों के साथ एक क्रिया कलाब किया था जिसमें हमने आयनिक योगीकों के जली विलियर में विद्धुद्धारा प्रवाहित की जिससे विद्धुद्ध बल जलने लगा था याने कि उसमें विद्धुद्चालन संभव है क्या लगता है आपको अमल और ख्षार में भी विद्धुद्चालन संभव है चलिए करके देखते हैं तो इसके लिए सबसे पहले हम अमल लेते हैं यह मेरे पास है तनु एच्छील ठीक है और यह है रबर की कॉर्क जिसमें हमने यह देखिए कील को इस प्रकार लगाया हुआ है और यह तार इसमें सईयोजित है तार में यह LED बल भी लगाई हुई है जिससे हम 12 वोल्ट की विद्युद्धारा इसमें प्रवाहित करेंगे तो चलिए धारा प्रवा करते हैं विद्युद्धारा का प्रवा करने के लिए यह हो गया स्विच ओन देखिए तो LED बल जला क्या नहीं जला अब हमें काम करते हैं यह लेते हैं इसे जावर्क के कॉर को इसमें डाले कि जो कील का कुछ हिस्ता जो है वो तनु एसल में डलना चाहिए डूबर रहा चाहिए ठीक है यह देखिए अब आप देख रहें देखे एलीडी लाइट जो है वो जलने लगी देख रहें बच्चों तो हमने देखा कि आमलम में भी विड्यो चालन संभव है क्योंकि आमलम में आईनी करण होता है अब एक काम करते हैं फिर से अब हम ले लेते हैं खशार तो अब हम इसको खशार के साथ करेंगे इसी क्रिया कला आपको तो हमने क्षार के रूप में ले लिया ये sodium hydroxide ठीक है और फिर से वही प्रक्रिया करनी है तो विद्धरा का प्रभा करना होगा तो ये कर लिया switch on देखिए अभी light नहीं जल रही है तो अब ये वापस से जाएगा अंदर किसमे sodium hydroxide में और बिल्कुल उसी प्रकार कि वो जो कील है वो sodium hydroxide में थोड़ी डूबनी चाहिए देखिए बच्चो लाइट जल गई इसका मतलब अम्ल और शार दोनों में आईनी करन होता है और इसलिए दोनों में विद्धुत का चालन संभव है कक्षा 9 में हमने क्रिया कलाप के द्वारा समझा है कि आईनीक योगिकों के जलिये विल्यन में विद्धुत धारा प्रवाहित करने पर बल्ब जलने लगता है इससे यह निसकर्ष निकलता है कि आयनिक पदार्थ विलियन में अपने आयनों में विभक्त होकर विद्दुत का चालन करते हैं इसी प्रकार उप्रोक्त क्रिया कलाप में अमल और शार के विलियन द्वारा विद्दुचालकता यह प्रदर्शित करती है कि अमल और शार का भी आइनी करण होता है